कि अलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब आई होप आप अच्छे ही होंगे और मैंस की प्रिप्रेशन कर रहे होंगे कल हमने देखा था डे वन याई दो सेट देखे थे उसके अंदर आज हम करेंगे डे टू जिसमें भी दो सेट रखें मैंने तो आज इसमें मैंने एक सेट र लगे तो उसमें प्यों मैं आच को है तो वो कल रक में आ सकता है इस इंपोर्टेंट पॉर आपके अगर आफ़ टैंडी ग्रूप से जुड़ना चाहते हैं चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और पेल आइकन जुरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटबिकर सना आपके पास आजाएं परही बात अभ्यास मेगजीन के सोल्यूशन्स की उसके बाद हम अभ्यास में एंके ने करेंगे उसके अंदर हम कोश्स यही मेरी की दो वीडियो है जिसमें एक वीडियो में बच्ची मेत olmatic साथ में एक वेडियो डियरी का स्टार्ट किया सहें एक है और बच्ची उसके बाद wrong number series भी करेंगे wrong number series भी करेंगे missing तो यह सब planning है आगे कि देखते हैं आगे तो आप जोड़े रही है चैनल को subscribe कर लेजिए तो आएए देखते हैं पहले डिया आज की यह रही है आज की फैस्ट डियाई आपकी स्क्रीन कर तो इसको रीड़ करिए एक बार पूरी को यहां से लेकर यहां तक और यह भी पूरा की इनमें क्या क्या दिया है कैसे दिया है एक बार रीड़ किजिए आप कि अब कि अब कर लिया है आई अब रीड़ करते हैं अधिस्ट कर लिया है आई अब रीड़ करते हैं अधिस्ट कि अबन यह क्यूंद करते हैं इन अबन यह करते हैं मुद्वाट्यू आर शुर्ण्यू इंवाट्वक थार्स पूर्स रेस्पेक्टिवली, ठीक है, इन दे गिवन पाइचार्ट ओप दे पर्सेंटेज ओप क्लासेज इन हावर्स, तेकन वाइब फोर योगा टीचर, सचीन, विशनु, वेबव, एडित्य, एंड टोटल, टाइम फोर क्लासेज, फोर फिप्टी, हावर, यह आपको टोटल दिया है, इसके अंदर की मदब जो पॉर फिप्टी में से, जो आदित्य है, वो बाइस परसेंट आवर यूज करता है, सचीन, 34 परसेंट आवर यूज करता है, ठीक है, इसमें क्या दिया है, इन दे फॉलोविंग, एबल दे रेश्यो ओफ टाइम स्पेंट ओन दे टिप्रेंट इसे दिया है, यह अदित्ते का रेश्यो हो गया, इं था प्रैश्यो फॉर रेश्यो टू, अपने को पाई चार्ट में क्या दे रका है, इन का टोटल और दे रका है, तो अधित्या कितने दे रेका है, टोटल, 20 परसेंट, किया यह भी तिननों टोटल हावर है बिल्कुल है यह रेशियो में कितने है ग्यारा हावर ओरिजिनल कितने है अपने पास 22 परसेंट तो एक की वेल्यू यहां से क्या होगी 2% ना कि original 2 नहीं है 2% ठीक है. तो ऐसे अगर हम देखे हैं तो इस 5 की value क्या होगी अपने पास? 10% 4 की value क्या होगी? 8% 2 की value क्या होगी? 4% यह original value आगए? पर्सेंटेज में. इन पर्हेंटेज और है नन वेल्एम. vertical को total कितना टाइम लग रहा है ratio में? साथ तो नो प्लस पांट फिट फूर्टीन तो यह बो का परसेंटेज में कितना है 28 परसेंट एक की वेल्यू यहां से भी 2 परसेंट हो गई यह क्या हो गया 4 परसेंट 14 परसेंट और यह 10 परसेंट कि विशनू को रेश्यो में टोटल आवर कितने लग रहे हैं 6 प्लस 2 8 8 प्लस 1 9 और इधर कितने लग रहे 16 परसेंट यहां से एक की वेल्यू क्या जाएगी 16 बाइन परसेंट आगए तो इस एक की वेल्यू क्या जाएगी इस दो कि वेल्यू क्या जाएगी एक की वेल्यू 16 बै ना तो क्यों 32 बाइन सिक्स की वेल्यू क्या जाएगी नाइनन टिन सिक्स बाइन उप है बैंट्रे रहें ृचिन के टोटल रेशो में कितने आ रहे है एट प्लस 6 14 प्लस 3 17 यहां कितने है 34 7 की वेल्यू 34% तो 1 की वेल्यू यहां भी 2% यहां 2% तो यह कितना हो गया 12% 16% और यह 6% तो यह जो टोटल परसेंटेज आया है यह एक तो 100% है और 100% की वेल्यू अपने पास कितनी है 450 आवर क्या है हम मेरे पास इससे कोई मतलब रहा हम है कोई मतलब नहीं सब कुछ हमार पास परसेंटेज में आ गया यह काम करना कैसे बस माइंड में सोच के चलना है कि आदित्य विशनू और सचिन इन तिनों के एक की वेल्यू दो-दो परसेंट है बस और उसमें एक की वेल्यू 16 by 9% है यह अपने यह मतलब यहां पर छोटा सा पेज के ऊपर को ना बनाना उसके अंदर बस लिग लेना बस थोड़ा सा ताकि आपको द्यान में रहे कि उसन करते टाइम की बूल ना जाओ कुछ गडबड ना हो जाए तो आए देखतें इस पर फैस्ट क्यूशन पहले तो आपके इसका स्क्रीन सोट ले लीजिए ताकि आने वाले आगया वाले क्यूशन में मैं सिर्फ यह यूज करूंगा तो आपको दिक्कत ना है और यह देखते हैं पहला क्यूशन क्या गयता है पढ़िए आप पढ़िया तो यह देखते हैं वाट इस दे परसेंटेज ओप नम्मर ओब बेसिक क्लास सेट्स जाने रा क्या वरड लाड ना की हावाद टेकन बाई वेभाव तो दे नम्मर ओफ रेगुलर क्लास टेकन बाई सेट्स इंसर वेभाव की बेसिक क्लास मतलब एक आवर वाली दो दो की वेलियों अपने को कितने पता दी 4 परसेंट यह आवर की बात करों इसके 450 के जो बेसिक अब यह टोटल क्या है अपने पास आवर तो क्या मैं एक क्लास का जो टाइम था उससे मैं इसको डिवाइड गर दूँ तो मेरे पास इसकी क्लास नहीं आएंगे प्लास आजाएंगे जो बेसिक क्लास ले रहा है नहीं बेसिक क्लास का एक क्लास का टाइम कितना था वर ना अब अब यह अपने को पूछा किस से हैं अब यहां जो रेकुलर क्लास थी वह एक क्लास का टाइम कितना था दो आवर का यह अपने पास टोटल आवर आएंगे एक क्लास का टाइम कितना था दो आवर दो आवर से इसको डिवाइड करते हैं तो नंबरों क्लासेज नहीं आजाएंगे बिल्कुल तो यहां टू आवर से डिवाइड करेंगे कि परसेंटेज निकालना है तो मल्टिप्लाइए में अंट्रेट इस परसेंटेज से इस परसेंटेज चला गया और दो से यह आठ चला गया और यह बच्छा क्या और वाइट इंट्व एंट्रेट यह क्या होता है इसका पहला प्रसेंट क्या यह एस बीए प्यों में आई वे तो यह अब आसकते नॉर्मली आ सकती है बिल्कुल आज़ाने से कर भी लेंगे अब क्यूंकि एक बार आच उके बस इसमें गड़बड क्या होगी प्लास आवर फूच्छा क्या है बस यह ध्यान देर लेना यह इंगड़बड होगा नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं पढ़िए चोटा सी क्यूशन आउव मेनी मोर रेगूलर ग्लास टेकन बाई आधित्ते लास की बार पर रहे है वह इंगा पर देन सर एडवान्स ग्लास टेकन बाई वेबाव से तो डेगूलर ग्लास मिंस दो अब्वांस क्लास मतलब यह दिए परसेंट और सब्सक्राइब यह टोटल अवर आया एक क्लास का टाइम की तब एक क्लास का टाइम टू और था अगर निकालनी है तो तू आवर से डिवाइड करना पड़ेगा और बिलकुल आधित्य कि नहीं वेबों की बात कर रहे हैं वेबों सर एडवांस क्लास कि इस फाइब की वेल्यू क्या है तेन परसेंट तो एक मिनाट तेन परसेंट ओफ फॉर फिप्टी यहां डिवाइड कितने से करेंगी तीन आवर से वेबों कि जो एडवांस क्लास है वो तीन आवर की यह थीक है इसको शोल करोगे आप तो यहां से पहल तो यह चला गया च्याव फोर इस परसेंटेज को अठाया होगे तो निच्छे अंड्रेड आ जाएगा तो यह 0-0 9 2 यह तो यहां से तो यह आगया 18 यहां परसेंटेज अठायोगे तो डिवाइड वाई अंड्रेड जीरो सी जीरो 9 2 और यह 5 और यह 3 से काटोगे तो इसको इन 3 नो तो यह यहां से कितना आ गया 15 तो इन दोनों में जो डिफ्रेंस है वो कितना है कि इन का तो यहां से भी आंसर हो गया तो कोई प्रोब्लम आई इसमें नहीं नॉर्मल हो गया तो आए देखते हैं नेक्स्ट क्यूसर्ट इसमें नहीं कोई पर लिया देखते हैं क्या करें वाट इस दे रिस्ट्यों टाइम यहां पर टाइम की बात कर रहा है इस पेंड वाइ सचिन सर एंड विश्नु सर टूगेथर इन बेसिक लेवल क्लास को तुद्दैट ओ रेगुलर लेवल क्लास तुदम बंत जो वो बेसिक नहीं को सचिन और विश्नु यह दोनों जो पहले basic class में उनको time लग रहा है फिर जो regular class में उनको time लग रहा है उन दोनों में dip उन दोनों का ratio पूच है ठीक है तो यहां पे मेरे को पता था है कि एक की value कितनी थी 16 by 9% यहां पे एक की value कितनी थी दो परसेंट तो यहां तो एक की है एक की value 16 by 9% प्लस इस दो की value क्या हो जाएगी नहीं यह 16 है न अपने गवाद तो यह basic class का addition आ गया इस दो की value क्या हो गई 32 बटे 9% प्लस एट एट की value क्या हो गई 16 परसेंट यह भी किसका निकालना है और 450 तो क्या मेरे को यहां पर ज़रूरी है कि मैं यह लिखूं कि कट हो गया अपस में यह तो देश्य लेना है कि यहां पर अगर क्रोस मल्टिप्लाइ करोगे वैसे परसेंटेज भी common आ गया उपर से और निचे से कट गया इस 9 को अगर क्रोस मल्टिप्लाइ किया तो यह बन गया 108 108 में 16 एड करोगे तो कितना बनेगा 124 डिवाइड वाई 9 इस 9 को इधर क्रोस मल्टिप्लाइ किया तो यह बन गया 144 144 में अगर 32 एड किया तो यह बन गया 1676 176 डिवाइड वाई 9 9 से तो 9 कट गया इसमें 4 का डिवाइड गरोगे तो यह 31 और यह 44 तो थार्टीवन कि रेस्यों 44 जागे कटेगा नहीं यह यह आंस्वर डीज दरांस्ट राइट आंस्वर या कोई प्रोब्लम हुए कि उसन में बिल्कुल कोई प्रोब्लम यह नॉर्मल स्टेप टू स्टेप सोल कीजिए का कि उसन इसली बन जाए बस इतना ही ध्यान रखन इसमें कहां टाइम की बात कर रहे हैं कि कहां क्लास की बात कर रहे हैं कि देखते हैं नेक्स्ट कुस्ट प्रोब्लम है पढ़िए पढल्या अदेखते हैं पाल्या नुट वेत्टा का फैंट हैं यहम चा स्टी नूर्मों जोच कर चसा दो की वेल्यू पॉर परसेंट डिवाइड किससे करना है एक से तो नम्बर ओप एडवांस क्लास बाई विस्नू सर 6 की वेल्यू क्या हो जाएगे एक की वेल्यू 16 बाइन परसेंट तो यहाँ पे 96 बाइन परसेंट यहाँ पे कितने से डिवाइड करना है पीन से क्या यह भी पूरा मलब 40 ओ 40 आएगा वो कट जाएगा कोई लिखने के ज़रूरत नहीं है बार बार ठीक है तो यह उपर वाला तो एक परसेंटेज से परसेंटेज भी कट गया तो उपर क्या वाजा तो डिवाइड भाइ 96 अपॉन 27 यह 27 भी उपर चला जाएगा तो यह उपर क्या हो जाएगा 4 इंटू 27 अपॉन 96 इसको 4 से काटोगे तो यह कितना आगया 24 फिर आगे काटा तो यह 9 और यह 3 से काटा तो अमने बास रेश्यों क्या आगया 9 रेश्यों 8 कोई प्रोब्लम हुई इसमें नहीं हुई न आगे देखते हैं यह इस डिए का लास्ट क्यूसन था इसमें च्यारी क्यूसन आये थे एक डिए हम छोड़के आये हैं स्टार्टिंग में वो डिए करते हैं तो इच्छी डिए के यह यह आप ऐसे भी मान सकते हों कि एक तरीके से आपको अर्थमेटिक क्यूसन पूछेंग तोपिक टेंग वाटर टेंग वाला टोपिक है जिसमें आप वाटर फिल कर रहे हो कभी निकल रहे है कभी बात जा रहे है कभी लिखिये जा रेड़ गीजी क्या देर कैसे है इराई आगे हम सब्सक्राइब करते हैं कर लिया तो आये देखते हैं देर आर फाइब पंप्स और डिफ्रेंट केपिसिटीज पीवन पीटू पीथरी पीफाइब यह पांच पंप है और यह इनके बारे में डाटा दिया हूँ तो पीवन के बारे में पहले क्या डाटा दे रहा है कि रज़क्रटा मिद्यारे का समय प्यष्ड़ीनट प्रेंट अगर उसको 20 मिनट stern को कि पोटींट फिल करने में लगरे हैं तो एक टेंग कुद में कितना वन्याट पर सेंट ही तो होता है उसको इंट्रेड परसेंट पिल करने में जो कितना है लगेगा कि आपको गे 25-40 परसेंट इन्ट एंड्रेट परसेंट तो यह से 50 मिनट आजाएगा तो पीवन क्या आया है 50 मिनट ठीक है आगे बात करते हैं पीट टेक्स 45 मिनट तो फिल थर्टी परसेंट ऑफ दे टेंग 30 परसेंट पिल करने में 45 तो एंड्रेट परसेंट पिल करने में कितना टाइम लगेगा 45 बटे 30 इन्टू एंड्रेट तो यहां से आ गया तो ओर यह 3 वन फिप्टी मिनट मैं यह कंप्लीट टेंग बनने का टाइम निकाल रहा हूं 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 नेक्स्ट देखतें इटेक्स 15 मिनट तो फिल देग जिरू पॉइप परसेंट पांच परसेंट बनने में वो 15 मिनट लेता है तो इसको मैं अगर 20 से मैटिप्लाइ करतें तो यह अंड़रेट परसेंट हो गया मेरको इधर भी 20 से मैटिप्लाइ करना पड़ेगा तो यह 300 हो गया तो पीधरी कितना ले रहा है 300 मिनट तेन परसंट इसके बाद इस प्रख्ट टेन मिनट में ले रहे हैं और तेन परसंट करने यह अगर टेन मिनने ले रहा है और उसकोaráं दस लिए हरosis को भी दस से मिल्टिप्लाइ कर दो तो यह एंड्रेट परसेंट की वैलियों आजाएगी कितनी आएगी एंड्रेट तो पी फॉर का टाइम कितना आ गया एंड्रेट मिनट कि पीफाइब क्या गर रहा है इटेक्स सेवन मिनट तो फिल दर फाइब परसेंट अप दे तेंग पांच परेसंट कि करने में सेवन मिनट ले परेसंट करने में कितना टायम लगए इसका हो जो इसने Um कि या फिर अपनी कॉपी में लिser लीजें यह इतना डाटा यह पीटू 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 पीफाइब का को कि में लिख लिए एक कॉनल पिर आगे सॉल करते हैं तो आज देखते हैं पहला किसे पढ़िए कि उसन पहला और कि उसन पढ़िए अगर आपसे हो रहा है तो वीडियो को पोज कीजिए बनाईए उसके बाद लेक्टे हैं बनागे पढ़ लिया होगा तो आएए देखते हैं एक टेंक हैस थ्री पंप्स पीवन एंड पीटू तू फिल दे टेंक एंड थार्ड पाइप तू मेक इट एंप्टी पीवन और पीटू बरने वाले टेंक का मतलब प्लस हैं एक थार्ड पाइप है वो नेगेटिव हो गया उसको में पीथरी तो नहीं ले सकता है या पर बोला नहीं है थार्ड पंप इस टेख सिक्स्टी मिनट टू एंप्टी हुट欸 सेवंटी नाट टैट है सिवंटी पर्सेंट को एंप्टी करने में लेता है तो 100 को king ृपडी कपकुरियाँ क्षटी व्यां 75 इंट्व इन्टू एंडब करसेंट कुरेश हैmm 2 यह ट्टी मिनट आ गेओ यह किताना टाइम लेता है माइनस एट्टी मिनट्ट पीवन और पीट्टू कितना टाइम लेते हैं 50 और 150 मिनट्ट पर यह मैसा मदलब इसे पिलस और माइनस देनोट कर देना ताकि आपको कौन इंप्टी कर रहा है और कौन फिल कर रहा है जाह मेरे तो क्या मैं यहां से तीनों की एफिसेंस निकालने के लिए पहले मेरे को क्या दर लेना पड़ेगा LCM LCM यहां से क्या आएगा देखते हैं बात करते हैं यह कितना है 15 टू 1 यह कितना है 15 टू 3 यह कितना है 10 टू 8 क्या इन दोनों का LCM लो मैं पहले दोनों का तो मेरे पास 15 टू 3 आ गया मैं अगर इनको थर्ड से जोड़ू इसको में थर्ड से जोड़ू तो यह 10 इंटू 8 है तो यह 10 तो इस 50 में आ गया पर 8 कहीं नहीं आ रहा तो क्या मैं 8 यहां ले लू यह क्या LCM नहीं बन गया तो यहां से अगर मैं Efficiency निकालू तो Efficiency क्या होता है total work upon time total work तो यह था time कितना है 15 तो यह इसकी तो आगे 24 इसकी कितनी आगे 8 इसकी कितनी आगे 50 यह minus किया है यह plus किये यह plus है आगे कि उसरे में क्या वोलों है बड़ी पर्थे मिनेटे नहीं अरोपन इन दे बिगेनिक आफ्टर 14 मिनिट्स थर्ट फ़इब इस क्लोज्ड तुम जब 14 मिनिट तक तिननों ने काम किया कितना काम किया है वंटीफोर प्लेष एक में से माइनस 15 करोगे तो 17 कितना काम किया है 14 मिनिट तक एक मिनिट में 17 काम कर रहा है तो 14 में 14 इंटो 17 कितना कर लिया होगा 14 इंटो 7, 98 238 वरक कम्प्लीट हो गया, टोटल वरक कितना था 150, 1200, अगर 1200 में से 238 वरक कम्प्लीट हो गया, तो बचा कितना 9 से 62 वरक बच गया, अब इसको 3rd पाइप अगर अपने क्लोज कर दिया तो कौन करेगा पीवन और पीटू, पीवन की efficiency क्या थी, 24 प्लस की, पीटू की 8, तो टोटल efficiency एक मिनट की 32, ये 32 की speed से 962 वरक कितनी देर में करेंगे, तो पहले तो बाहर चला गया पूरा-पूरा, फिर बचा 2, 2 में जा नहीं रहा तो पहले लेंगे 0, 20 में भी नहीं जा रहा तो फिर point लगाएंगे, तो 200 यानि लगबग 6, 30.6 मिनट, ये ध्यान रखना, तो यहांचे answer यह हो गया, ये 30.06 है, और अपना आंशूर है, 30.6 बोर डिफ्रेंट्स ए, अप्रॉक्ष्यमीट आंशू नहीं पूरेंट्स असे, इसलिए, नने ऑपिज चंश होगाएं, एक निए, टेक प्रेटी ने इसमें किसकी बात कर रहा है पंप P3 and P4 are filling the pump while a third pump can empty the full tank in 50 minutes P3 और P4 filling pump है और एक third pump है वो 50 minutes में complete खाली कर देता है P3 और P4 का time कितना था? 300 और 100 P3 and P4 are kept open for 10 minutes in the beginning तो यहां से LCM कितना आ जाएगा? 300 का 300 का LCM आ गया तो इसकी speed क्या जाएगी? Speed आए न, efficiency 1 की आ गए P4 की कितनी आ जाएगी? 3 आ जाएगी और यह जो empty कर रहा है इसकी efficiency कितनी आ जाएगी? minus का 6 P3 and P4 are kept open for 10 minutes P3 और P4 दोनों मिलके कितना काम करेंगे? 4 काम कितनी थे? 4 tank fill करेंगे 1 minute में 10 minute में कितना फिल कर रचुके होंगे? 40 fill चुकर चुके? sorry and then third pump is also opened मतलब अब तीन न ओपन है पहला दूसरा तो open है यह तीसरा भी open कर दिया तो यहां से क्या आ रहा है टोटा? minus 2 मतलब यह तो निकालेंगे तीसरा open करते हैं बाहर ही निकलेगा अंदर तो कुछ नहीं जाएगा 1 minute में कितना निकल रहा है? 2 तो चालिस तेंक में बरावा कितना है? 40 ही बरावा है ना? तो चालिस कितनी देर में बाहर निकल जाएगा? आपको 20 मिनाट में तो पूछा गया, how much time will the tank be empty? कितनी देर में tank empty होजाएगा? 20 मिनाट में I hope आपको समझ में आया होगा ज़र समझ में आया है तो भी आप चैनल को like, share and subscribe जरूर करें आगे देखते हैं नेक्स्ट कूशन पढ़िए पाम पटाएग सक्षार अवाण constructive Pulp p1 and p5 और उची क्स्ट कूश में गणी देरे माल गया प्लाजव टीडिपर फ्लेट की तेर इस EPP squad टाएग sih Так पंद बें तक फिल इंग फुल इंगी जो इंग फिने इन हमस्टी थार इंग अपम्ट अलों कैं एंगी फिट एद इंग दो पिर ओड्ड दोडेख्ड एफ पिर आपयों और वा कि पड्ड़ एंगे लोग मंड़ीटंग भी प्रूक कुछ यह किस्ति मिनट्व और इसको 140 मिनट्व हां लेक है कि इन दो कि आप से क्या ले सकते हैं तो यहां पहर 140 और 50 है तो 14 को 5 से मिल्टिप्लाइग गरोगे तो 70 और 0 तो ही है तो 700 टोटल वरक आ गया तो यहां से अपने पास efficiency कितनी आगई 14 यहां से efficiency कितनी आगई 5 यह दोनों फिल कर रहे हैं पर चो यह साथ 700 का तो यहां से अगर निकालें तो यह बोल रहा है कि 14 की efficiency से काम कर रहे हैं कि मैं कह रहा हूं 14 तो यह कर रहा है 5 यह कर रहा है टोटल तो 19 काम कर रहा है यह कर रहा है तो यह जो थर्ड फाइप इंप्टी वाला यह फाइप की efficiency से बाहर निकल रहा होगा तो यही पूछ है इन हम मस्टाइब थर्ड पंप अलों काने इंप्टी दे टेंग यह जो ही आपको फाइब दिखे तो बन फोर्टी आंसर हो गए क्योंकि अगर फाइब की स्पीड से ही कोई बन फॉप्संट सीज राइट आंसर नेक्स्ट टेंड नेक्स्ट थे नेक्स्ट वॉर्ट कीसम पडिय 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 अग्रीफ लिए टूपस पी फॉर और पीफोर कर रहे कितने देर में कर रहे हैं और लोके फ्री ओर पीफोर कितने मिनट में बर रहे हैं कर दिए तो 300 मिनिट में बाठाँ है और फूर कि तदे बुरना नहीं मिधा नहीं कॉप दो क्यां हूं देख लेटेम बैक जाको यहीं फुरा द्राओ 100 मिनिट में पीठी टीन सौ मिनिट में और यह थ tipping इस एक गई यहां से सिर्फ पीना गई ओर यहां से मैनस का दो ओल्ड थ्री टेफ्स वर्किंग तोगेदर काइन फिल दे टेंक इन वन फिप्टी मिनेट अपने पास तीन सो के पिसिटी अपने मानिये एल सेम के तरू तो यह तीन सो के पिसिटी को तीनो कितनी देर में बर देंगे तीन एक चार माइनस दो दो यह कितना आ गया 150 मिनेट क्यों सन भी क्या बोल रहा है कि 150 मिनेट ही होगा तो यहां से क्या चाहिए थेंस मिनेट है पर आगे का बताता हूं कि यह वन फिप्टी यहां पे ना कि अगर फिप्टी मिनेट आता अपने पास मानलों यहां से तीनों की टोटल एपिसेंसी छे आ जाती तो तीन सो से फिप्टी मिनेट आ गया कि उसन गह रहा है वन फिप्टी मिनेट तो यहां से एक की वेल्यों तीन तो तीन सो की वेल्यों कि इतनी हो जाएगी कि 900 यूनिट होई यह नहीं कि आप 900 को अगर 6 की काम कर रहे हैं तो डिवाइड गरोगी तो वन फिप्टी तो आ रहा है यह तो जिसमें बोला है तो क्यूस्टन में अपने को तीन सो गई पूचा था था तीन सो अपना उसी से आ गया था कि डाइरेक्ट आगया था कई बार एल से माज़ात आए कि सेम यह आ गया एक नेक्स्ट कुशन देखते हैं कि इसका लास्ट कुशन पढ़िए जल्दी से कि अब लार्ज टेंकर कैन भी फिल्ट वाइट टू पंस पीटू एंड पीट्री इस पीट्री एंड पीट्री टोगेथर फोर टहम पीट्री यह वन फिप्टी मिनाट में बरता है यह थ्रेंड मिनट्रीट में किसी को फिल करता है यहां से इन दोनों का यल्सेम कितना जाएगा है तो या थो कि स्पीड से भिल कर रहा हुए यह एक इस पीट से जो पहला जतना भी टाइम लगना है इसने दो बार काम कर रहा है कितने की दोनों कितना काम करते हैं इस तो तो फिर क्या कर रहा है ब्सट स city वर कुछ लगा वांड तो यहां से इसको काटोगे तो यह तो आगया टी और यह हो गया 3T by 2 में अगर आप टी एड़ करोगे तो यह हो जाएगा आपके पास 5T by 2 यह आगया 300 तो यहां से 5 से काटोगे तो यह आगया 60 और टी बराबर आगया 120 मिनिट यह होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा समझ में आया होगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड से जरूर करेंगे अपने दोस्तों के साथ तो आई और कल के लिए मैं उतादू 25 को मेरे पेपर है तो कल मैं यहां से इंगर से निकलूंगा सुबह या तो आपके पास वीडियो आएगी सुबह 8-9 वजे तक वीडियो आ जाएगी और वह भी नहीं आती है तो यहां तो फिर आएगी आपको श्याम को यह आएगी 8-9 पियंद यह एम ता और बाकि अगर आपको जो भी इंप इंपर्मेशन होगी कल के बारे में तो आप टेलिग्राम पर जूड़ जाओ मेरे से में वहां पर डाल दूंगा बैंक एड़रेट बैंक एग्जाम प्रीप्रेशन तुछ अपना चैनल का नाम है ना बैंक एक्जाम प्रीप्रेशन 2.0 वहां से पॉइंट जीरो अटा देना यह बाकी वाला जो डाल देना और वेसे में डिस्क्रिप्सिन में लिंक दे दूंगा वहां से आप उसको जोइन कर लेना वहां पे मैं आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है और अपने दोफ्तों के साथ आप सेर करेंगे करेंगे इस वीडियो को थैंक यू वेरी मच्च आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं